Hello everyone Dark Lykan Tech में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? I hope बहुत ज्यादा ही औसम होंगे। एक नई वीडियो में आप लोग ले लेके आया हूं। Android 14 Beta का फाइनली अपडेट आ चुका है। जैसे कि मैंने आप लोगों को प्रीवियस टाइम में बताया था, गूगल आईओ इवेंट में हम लोगों को Android 14 beta update हम लोगों को लॉन्च कर दिया जाएगा। नथिंग और गूगल का साथ में कोलैबोरेशन के बाद फाइनली इसको लॉन्च कर दिया गया है। और बीटा अपडेट फाइनली कैसे कर सकते हैं और इसको सेफ है करना या नहीं, ये सारी चीजों को लेकर भी बात करते हैं। और इस फीचर को अपडेट कर भी लेते हैं तो इसके साथ हम लोगों को क्या क्या ड्रॉबैक्स फेस करने को मिलेंगे, किस किस फीचर से हम लोगों को कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा, वो सारी चीजों को लेकर बात करने वाले हैं। चलिए मैंने किस तरीके से वीडियो को स्टार्ट करता हूँ, बताते हैं स्टार्टिंग फीचर्स से। दोस्तों जैसे कि आप लोगों को सबसे पहले जाना है गूगल क्रोम ब्राउजर में, nothing Android 14 beta भी डाल देंगे तो भी आपका आ जाएगा, नहीं भी आता बाई चांस तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से जाके आप लोग इंस्टॉल कर सकते हो। आपको दो स्टेजेस मिलेंगी, आपको रोल इन करने के लिए मौका मिलेगा और रोल बैक भी कर सकते हैं। लाइक आपको Android Beta वर्जन चला के रिमूव करना है, लाइक आप Android 14 का सिर्फ एक्सपीरियंस लेना चाहते हैं बीटा वर्जन का, तो इसके लिए सिर्फ आपको एक चीज से कॉम्प्रोमाइज करना होगा, अपने डाटा को सारा बैकअप कर लीजिए, आपका डिवाइस पूरा फॉर्मेट हो जाएगा, उसके बाद आप री इंस्टॉल कर सकते हो, रोल इन कर सकते हो। रोल बैक करते टाइम पर भी सेम एज इट इज ऐसा ही होगा। और दोनों फाइल साइज आपको अप्रॉक्स मिलेंगी, आपको एक तो 900 MB के अप्रॉक्स मिलेगा, एक 1.3 GB के अप्रॉक्स मिलेगा। तो दोनों फाइल्स में इतना डिफरेंस है। जैसे रोल इन करना चाहते हैं तो मैं आप लोगों के लिए रोल इन करने वाला हूं, जैसे मेरा डाटा फॉर्मेट वगैरह होने वाला है, इतना बड़ा सेक्रीफाइस करने वाला हूं फाइनली आप लोगों के लिए।
चल झूठा।
चलिए सबसे पहले स्टार्ट कर लेते हैं। हम लोगों को पहले क्रोम ब्राउजर पर जाना है, Android 14 beta Nothing India डालना है। इसको लिंक करते हैं हमारा पेज ओपन होगा कोलैबोरेशन का नथिंग और गूगल का। उसके बाद हमें पेज में नीचे जाना है, आप लोगों को अपना सारा डाटा बैकअप कर लेना है, देन उसके बाद ये सब चीजें एक्सपेरिमेंट कीजिएगा। इस अपडेट को करने के बाद आप लोगों को क्या इश्यूज फेस करने को मिल सकते हैं। सबसे पहला आपको इशू फिंगरप्रिंट सेंसर आपका वर्क नहीं करेगा, फेस अनलॉक भी वर्क नहीं करेगा, ग्लिफ इंटरफेस मैं बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूँ तो वो यूज़ करने को नहीं मिलेगा, तो मेरे लिए डिसअपॉइंटिंग बात है, कोई बात नहीं। बैटरी शेयरिंग का ऑप्शन भी बंद हो जाएगा, तो चलिए कोई बात नहीं, वो तो रेयरली कभी कभी यूज़ करता हूँ, उससे कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। और नो पोर्ट्रेट फोटो, मतलब स्लो मोशन और पोर्ट्रेट फोटोज वगैरह भी नहीं ले पाएंगे। चलिए वो चीज़ गूगल कैमरा इंस्टॉल करने के बाद भी ये वाला प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो सकता है। और इसमें जो सिक्स चीज़ है वो ये हमारा वेदर ऐप नहीं मिलेगा और नथिंग एक्स ऐप भी नहीं मिलेगा। अगर आपके पास नथिंग बड्स वगैरह आप यूज़ करते हो जो नए वाले आपने परचेस कर रखे तो उसको पेयरिंग नया इंटरफेस वगैरह आता था वो सब नहीं आएगा। प्री इंस्टॉल जो ऐप आते थे नथिंग की तरफ से वो नहीं आएंगे ओवरऑल। इसमें स्क्रीन कास्ट इशू भी इसमें वर्क नहीं करेगा। तो ये सारे फीचर इनको कंसीडर कीजिएगा, देन उसके बाद इसको इंस्टॉल कीजिएगा। आपको करना है, अगर एक्सपेरिमेंटल करना है तो इंस्टॉल कर सकते हो। और इसके बाद इस, इसी के जस्ट नीचे हम लोग ये वाला फीचर है डाउनलोड फाइल्स। डाउनलोड फाइल्स में आपको दिख रहा होगा इनरोल करने के लिए सबसे पहला फीचर है download the Android 14 beta update package, download करने के लिए यहाँ से होगा। और रोल बैक करना है, अगर दोबारा आपको एंड्रॉइड 13 पे nothing OS 1.5.4 पर आना है तो आप लोगों को सेकंड ऑप्शन पे करना होगा क्लिक। उसके बाद 1.3 GB की जो फाइल होगी उसको डाउनलोड करना होगा। सेम प्रोसीजर यही फॉलो अप करना पड़ेगा जो अभी मैं बताने वाला हूँ। इसको सिर्फ टच करना है, यहाँ से हो जाएगा। और ये सारा प्रोसेस आपको नहीं करना है, यहाँ से आपको प्रॉब्लम होती है तो मैं इन सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, दोनों लिंक्स का, रोल बैक का, रोल इन का, दोनों यहाँ से आप फॉलो कर सकते हो। बाकी स्टेप मैं स्टेप बाय स्टेप बता दे रहा हूँ कैसे करना है, मैं आप लोगों के लिए तो इतना कर ही सकता हूँ। Android 14 Beta में रोल इन करना है, nothing OS 1.5.4 पर अगर वापस आना है आप लोगों को तो आपको एक चीज से कॉम्प्रोमाइज करना होगा, वो आपका डाटा। तो डाटा को पहले बैकअप कर लीजिएगा, देन आप उसको इंस्टॉल करना, एक्सपेरिमेंट करना, यूज करना। जब आपको अच्छा नहीं था रोल बैक कर लेना, तो आपका फोन फॉर्मेट हो जाएगा, सारा डाटा वाइप हो जाएगा। तो इससे चीज को कंसीडर जरूर कीजिएगा, उसके बाद इसको कीजिएगा। तो मैं आप लोगों के लिए करके दिखाने वाला हूँ। तो हम लोग सबसे पहले स्टार्ट करने वाले हैं डाउनलोड इनरोल पैकेज। जैसे कि मैंने टाइम बचाने के लिए वाली फाइल पहले से डाउनलोड कर रखा है, ये फाइल डाउनलोड करने के बाद फर्स्ट स्टेप हमारा हो गया। अब सेकंड स्टेप पर आते हैं। सेकंड स्टेप में हम लोगों को प्ले स्टोर से जाके ई एक्स फाइल मैनेजर डाउनलोड करना है। ये डाउनलोड मेरे में हो रखा है। उसके बाद हम लोगों को सेटिंग्स में जाना है अपने। उसके बाद गाइस हम लोगों को उसको सारी परमिशन अलाउ कर देनी है। अब ये ओपन हो रहा है। देन उसके बाद हम लोग जाना है ई एक्स फाइल मैनेजर में। उसके बाद इंटरनल स्टोरेज में जाना है। इंटरनल स्टोरेज के बाद डाउनलोड्स में जाना है। डाउनलोड्स के बाद हम लोगों को फाइल देखना है। ओ टी ए फाइल ये रहा। यहाँ से हम लोगों को फाइल को कट करना है। हम लोगों को कट करना है, कॉपी नहीं, कट किया। उसके बाद हम लोगों ने बैक किया। यहाँ पर हम लोगों को एक न्यू फोल्डर क्रिएट करना है। जो न्यू फोल्डर ओटीए का बनाना है उसमें कैपिटल लेटर्स और स्मॉल लेटर्स कोई भी बना सकते हैं, बस ओटीए करके क्रिएट करना है। ओटीए फाइल के अंदर ही आप लोगों को ये फाइल जो आपने कट किया था यहाँ पर इसको पेस्ट करना है। देखिए पेस्ट हो गया ना। फोर्थ स्टेप आपको ये फॉलो करना है, star hash star hash six eight two hash star hash star. आपको देन ये वाला फाइल ओपन अप हो जाएगा और आपको सबसे पहले यहाँ पे फाइल सेलेक्ट कर लेनी है। ज़्यादा कुछ नहीं, आपको सेंटर ऊपर से भी कुछ नहीं करना है, नीचे भी आपको कुछ नहीं करना है। फर्स्ट आपको ये सेलेक्ट फाइल सेलेक्ट करनी है। तो फाइल न्यू फाइल क्रिएट की थी उसके जैसे ओटीए इसीलिए किया था कि जिसको ये फाइल लोकेट जल्दी से कर सके, तो इसने ऑलरेडी लोकेट कर लिया है। अब हम लोग उसको इंस्टॉल करना है। Directly apply OTA from selected file को हम लोग अप्लाई करते हैं। ऑप्शन आ रहा है, डन। अब ये इंस्टॉल कर रहा है। अब कितना टाइम लगेगा ये चेक कर लेते हैं। तो गाइस फाइनली हमारा ये आ गया अपडेट ओटीए सक्सेस, तो कंफर्म कर देते हैं। तो गाइस फाइनली हमारा Android developer preview program finally install हो चुका है। This device is running in pre release version of Android 14। लिखा नहीं है बट मैंने मन में था तो मैंने बोल दिया फ्लो फ्लो में। ये मान सकते हो आप, ये पूरा प्योर गूगल पिक्सल की तरह चलने वाला है और इससे थोड़ा हटके भी नहीं चलेगा। ये एंड्रॉइड nothing os पे वर्क नहीं करेगा क्योंकि nothing os वाले कोई भी फीचर इसमें है ही नहीं। ग्लिफ लाइट नहीं होगा, फेस अनलॉक और ये आपका फिंगरप्रिंट सेंसर वगैरह कुछ भी उसकी तरीके से काम नहीं करेगा। पहले इसकी पूरी सेटिंग्स को पूरी कंप्लीट करते हैं, फिर देखते हैं इसका कैसा इंटरफेस है। सारी जो भी प्रॉब्लम्स में जो मेंशन की गई है, जो फीचर इसमें है नहीं, जो सपोर्ट नहीं कर रहा, वो भी सब चेकआउट कर लेते हैं अभी के। और हमारी सारी सेटिंग्स वगैरह ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुकी हैं। हम लोग फिंगरप्रिंट सेंसर को सबसे पहले चेक कर लेते हैं कितना वर्क कर रहा है। एनिमेशन भी गलत आ रहा है, नहीं हो रहा है। तो जैसे कि आप लोग देख लीजिए प्रॉब्लम कितना आ रहा है, तो ये वर्क नहीं कर रहा है। बाकी अदर थिंग्स को भी चेक कर लेते हैं साथ में। गूगल पिक्सल की तरह बिल्कुल वर्क कर रहा है, यूआई बिल्कुल वैसा ही आ गया है। nothing os की तरफ से कुछ भी जो फीचर ऐड ऑन करे गए थे वो कुछ भी इसमें शो नहीं कर रहे हैं साथ में। अब एक काम करते हैं, सेटिंग्स में जाके सारी चीज़ों को एक एक करके चेक कर लेते हैं, जो जो चीज़ें वर्क करनी। ग्लिफ लाइट का फीचर आ रहा है या नहीं ये भी देख लेते हैं। ग्लिफ लाइट वाला फीचर तो बिल्कुल भी शो नहीं कर रहा है। डिस्प्ले में आके देख लेते हैं, डिस्प्ले सेटिंग्स में। सबसे पहले हम लोग सेटिंग्स में आकर सिक्योरिटी में आ जाते हैं। सिक्योरिटी पर आने के बाद हम लोगों को देखने को मिलता है कि हमें स्क्रीन पिन लॉक का ऑप्शन मिल रहा है। फिंगरप्रिंट सेंसर में जैसे कि मैंने ट्राई किया था, अटैम्प्ट किया था, तो वो वर्क प्रॉपर नहीं कर रहा है। हम लोग फिंगरप्रिंट सेंसर को सबसे पहले वर्क करने की कोशिश करते हैं, वर्क करता है कि नहीं फिंगरप्रिंट सेंसर ये भी देख लेते हैं। वैसे नहीं हो पा रहा है। फिंगरप्रिंट सेंसर को क्लीन अप करने के लिए बोल रहा है। सेंसर को क्लीन करने के बाद देन ट्राई अगेन कीजिए। तो ये अटैम्प्ट तो फेल हो गया गाइस, यहाँ वर्क नहीं कर रहा है। अब कैमरा चेक करा देता हूँ आप लोगों को। तो कैमरा बिल्कुल सिंपल गूगल कैमरा आ रहा है गाइस। जैसे सिंपल गूगल कैमरा वगैरह आ रहा है तो ज़्यादा कुछ वर्क नहीं करेगा, सिंपल इतना ही वर्क कर रहा है। शटर स्पीड बढ़ गई है, जितना गूगल Nothing Phone 1 के जो खुद ऑफिशियल ऐप था उससे तो नहीं है। ये प्रॉब्लम इसमें एक शॉर्ट आउट हो चुका है, जो काफ़ी फनी थिंग है, काफ़ी फास्ट वर्क कर रहा है। तो इसके लिए गूगल गूगल कैमरा आप लोग डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हो अगर आपको करना है तो। डायलर वगैरह बिल्कुल सिमिलर वैसा ही जैसा पहले था गूगल टाइप का। अब स्क्रीन कास्ट इशू भी देख लेते हैं, यूट्यूब वगैरह प्ले करते हैं तो स्क्रीन कास्ट वगैरह होता है कि नहीं।
रैंडम फोटो को किसी को भी प्ले कर लेते हैं। चेक दिस आउट गाइस, जैसे कि यहाँ पे स्क्रीन कास्ट इशू आना बंद हो गया यूट्यूब पर, तो इस जगह पर स्क्रीन कास्ट इशू आता वो बंद हो चुका है। कैमरा वर्क करना सही से प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा है। Second third one fingerprint sensor work नहीं कर रहा है। फोर्थ नथिंग एक्स का जो ऐप आता है वो भी इसमें है ही नहीं। नथिंग ईयरबड्स वगैरह भी प्रॉपर वर्क नहीं करेंगे। पेयर जिस तरीके से होते हैं पॉपअप व्यूज़ वगैरह आते हैं, पॉपअप एनिमेशन के साथ आता है, वो नहीं आएगा। और साथ में आप लोगों के वेदर ऐप जो नथिंग का है वो भी इसमें इंस्टॉल नहीं है। और कुछ फीचर्स लाइक आपका बैटरी शेयरिंग का ऑप्शन इसमें है नहीं है, और बाद में ही ऐड ऑन करेंगे तो बहुत सारे फीचर्स में डिसेबल कर दिए गए हैं। डिसेबल क्या अभी आए नहीं है, ऐड ऑन नहीं किए गए हैं। स्टॉक यूआई बिल्कुल गूगल पिक्सल्स के लाइक टाइप से कर रखा है। आप स्लो मोशन और पोर्ट्रेट शॉट्स वगैरह इस, इस कैमरे से ये भी नहीं ले सकते हो। सिंपल एक कैमरा आ चुका है, इसके अलावा कोई भी दूसरा ऑप्शन नहीं है। आप इसको लॉन्ग प्रेस यहाँ सेटिंग्स में जाके देख सकते हैं, तो आप नॉर्मल टाइम लगा के फोटोज़ ले सकते हो, गाइडलाइंस आ सकती हैं, बस एस डी आर फोटोज़ वगैरह ले पाओगे, वो भी ज़्यादा सिंपली फ़ोटोज़ ले सकते हो, ज़्यादा अच्छी फ़ोटोज़ नहीं आएंगी। ओवरऑल मेरे हिसाब से गाइस ये यूजलेस है ये कैमरा, तो आप लोग देख लीजिएगा। गाइस मैं मेरा फाइनल वर्डिक्ट ये होगा, इस अपडेट को बिल्कुल भी मत कीजिएगा क्योंकि काफ़ी चीज़ें इसमें मिस आउट हैं, और अगर आप लोगों को सिर्फ एक्सपेरिमेंट के तौर पर देखना है तो इंस्टॉल करके रोल बैक करने में थोड़ा सा टाइम जाएगा, बट आप करके देख सकते हो, आपको अच्छा लगता है तो आप लोग कर लीजिएगा। फिलहाल मेरा कहना ये होगा कि आप लोग इस अपडेट को इग्नोर कीजिए इस टाइम के लिए। फिलहाल Android 14 beta के नेक्स्ट फ्यूचर में कोई अपडेट्स आते हैं तो मैं डेफिनेटली आप लोगों को कंफर्म करूंगा, और आप लोगों को ये अपडेट कैसा लगा तो मुझे बताइएगा। बट मुझे अभी लग रहा है ये सिंपल यूजर्स के लिए बिल्कुल भी नहीं है। जो एडवांस यूजर है, जो एक्सपेरिमेंट्स करना चाहते हैं अपने यूआई के साथ, गूगल पिक्सल का थोड़ा एक्सपीरियंस लेना चाहते हैं कुछ टाइम के लिए, तो आप लोग ये करके देख सकते हो। फिलहाल मैंने आप लोगों के लिए इतना सब करके देख ही लिया है। और दोस्तों अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा तो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो आप लोग इस वीडियो पे लाइक कर सकते हो, इस वीडियो पे कमेंट कर सकते हो। और फ्यूचर में आप लोग क्या चाहते हो, nothing os क्या एड ऑन करे तो वो भी आप लोग बताइएगा। अब दोस्तों बस लास्ट में इतना ही बोलूंगा, do not forget to like, subscribe, comment and share. Next video तक के लिए बाय बाय।